Chapter 12 CONSTRUCTION OF QUADRILATERAL के ENRICHMENT QUESTIONS हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, draw an equilateral triangle A B D of side four point centimetre, four point five centimetre. हमने एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनानी है जिसकी हर एक साइड कितनी है, 4.5 सेंटीमीटर है। आपको पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होती है, जिसकी ऐसी ट्रायंगल जिसकी सभी साइड्स इक्वल हों। तो साइड दे रखी है 4.5। Taking one of its side, और इसकी एक फिर हमने एक साइड लेनी है और, और जिसको डायगोनल मानना है और फिर एक रोम्बस बना देना है ए बी सी डी। देखो इसको कैसे करेंगे, मैंने ये पहले से बना रखा है, इस तरह का रोम्बस बनेगा ए, ए बी सी डी, ठीक है। तो आप अपना सामान ले आएँ और मैं रफ बना के दिखा रहा हूँ, तो स्टेप वाइज आपने, अ, बनाना है। सबसे पहले ले लो आप, क्योंकि इसने ट्राइंगल कहा था, सबसे पहले एक ट्राइंगल ले लेंगे हम, और इक्विलेटरल ट्राइंगल थी इसलिए एक 4.5 लो, साइड दे रखी थी 4.5, हमने 4.5 स्केल के साथ साइड ले ली 4.5। अब क्या करना है, 4.5 लेने के बाद इधर रखेंगे, क्योंकि बाकी दो साइड्स भी 4.4.5 हैं, ये भी 4.5 होगी और ये भी 4.5 होगी। तो कंपास रख के 4.5 खोल के कट लगाएँगे और इधर से भी 4.5 रख के कट लगाएँगे। इसको और इसको मिला दो, इसको और इसको मिला दो, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है, ये पॉइंट डी है, क्योंकि इसने कहा था ए बी डी। तो हमने एक क्या बना दी भाई, इक्विलेटरल ट्रायंगल बना दी है ए बी डी। ऊपर वाला पार्ट बन चुका है अब हमारा। अब क्या करना है, अब कह रहा है कि इसको क्या मानना है, इसको मानना है डायगोनल। इसको डायगोनल मान के हमने एक रोम्बस खींचना है, रोम्बस को कंस्ट्रक्ट करना है। अब देखो रोम्बस है तो, अ, रोम्बस की एक साइड ये होगी, एक साइड ये होगी, ये तो हो गया डायगोनल, ठीक है, ये दोनों इक्वल होगी। आपको पता है कि रोम्बस की सभी साइड्स इक्वल होती हैं, तो इस साइड से रखो और 4.5 कट करो, इस साइड से कंपास रखो और 4.5 कट करो, इसको मिला दो और इसको मिला दो, ये भी 4.5 ही था सेंटीमीटर और ये भी 4.5 सेंटीमीटर था, ये तो पहले से ही 4.5 था, ये भी 4.5 सेंटीमीटर था। अब ए बी सी, ये पॉइंट सी आ गया, ए बी सी डी हमारे पास क्या बन गया, एक रोम्बस बन गया जिसका एक डायगोनल 4.5 सेंटीमीटर ही है। और दूसरा डायगोनल बनाना हो तो इन दोनों को आप मिला सकते हैं, अगर मि-, बनाना हो तो, ठीक है, इन दोनों को मिला दो तो दूसरा डायगोनल भी बन जाएगा। एक डायगोनल ये हो गया बी डी और दूसरा डायगोनल हो गया ए सी। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब क्वेश्चन नंबर टू है इसका, कंस्ट्रक्ट ए रोम्बस। अब रोम्बस बनाना है इसमें भी ऑफ पेरीमीटर 20 सेंटीमीटर। एक रोम्बस है, उसका पेरीमीटर हमें गिवन है कितना, 20 centimetre, and one base angle is the supplement of 130। और एक एंगल दे रखा है, इस रोम्बस का एक बेस एंगल दे रखा है, यानी कि नीचे वाला आप कह सकते हैं जो हम लाइन सेगमेंट लेंगे उस पर जो एंगल बनेगा एक, वो दे रखा है। क्या दे रखा है देखो, सप्लीमेंट ऑफ 130, 130 का सप्लीमेंट होना चाहिए वो। आपको पता है, आपने सिक्स क्लास में करा होगा सप्लीमेंट कैसे निकालते हैं। अगर किसी भी एंगल का हमें सप्लीमेंट निकालना हो तो 180 में से उसको माइनस कर दो, सप्लीमेंट आ जाएगा। जैसे अगर कोई कहे कि 150 का सप्लीमेंट निकालो तो इसको 180 में से माइनस कर दो, कितना आ जाएगा, 180 में से 150 को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 30 डिग्री। ऐसे ही 130 का हमने सप्लीमेंट हमने निकालना है। तो चलो पहले जो गिवन है वो लिख लेते हैं। Perimeter of rhombus, perimeter of rhombus कितना है, 20 सेंटीमीटर लिख लिया हमने। पेरीमीटर ऑफ रोम्बस क्या होता है, 4 मल्टीप्लाई साइड। अब इसकी जगह फार्मूला रख लिया, फोर मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके कर देगा डिवाइड। तो साइड कितनी आ गई, रोम्बस की साइड आ गई हमारे पास फाइव सेंटीमीटर। अब हमें बेस पता लग गया, साइड पता लग गई, क्योंकि रोम्बस की सभी साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, इसलिए इसलिए हर एक साइड क्या बनेगी, फाइव फाइव सेंटीमीटर ही बनेगी। अब बेस एंगल निकालेंगे हम, बेस एंगल की उसने कंडीशन दे रखी है, बेस एंगल क्या बनेगा, सप्लीमेंट ऑफ 130। और सप्लीमेंट ऑफ 130 आपको पता है क्या होता है, सप्लीमेंट कैसे निकालते हैं, 180 में से माइनस कर देंगे, 180 में से 130 को माइनस कर दिया, कितना आ गया, 50। अब हमें ये भी पता लग गया कि कितने का एंगल बनेगा, बेस पे 50 का एंगल बनेगा। अब हमने एक रोम्बस बनाना है, ये मैंने बना रखा है और आप अब मैं रफ में बना के दिखाता हूँ, आपने करना है। हमें साइड पता लग गई, हमें साइड पता लग गई कितनी, फाइव सेंटीमीटर है, तो एक फाइव सेंटीमीटर का हम क्या ले लेंगे, एक लाइन सेगमेंट ले लेंगे। रोम्बस की फाइव सेंटीमीटर बेस ले लिया। अब ये बेस है, बेस पे चाहे यहाँ बना दो चाहे यहाँ बना दो, एक एंगल कितना है, फिफ्टी डिग्री का, डी के साथ रख के हम एक फिफ्टी डिग्री का ऐसे एंगल बना लेंगे। ये हमने फिफ्टी डिग्री का एंगल बना लिया, ठीक है, डी की हेल्प से, प्रोटेक्टर की हेल्प से। अब बाकी साइड भी कितनी है, फाइव फाइव सेंटीमीटर ही है। यहाँ पे कंपास रखेंगे और फाइव सेंटीमीटर कट कर देंगे, और यहाँ पे कंपास रखेंगे फाइव सेंटीमीटर कट कर देंगे, फिर इस पॉइंट से कंपास रखेंगे फाइव सेंटीमीटर कट कर देंगे। इसको और इसको मिला दो, इसको और इसको मिला दो, ए बी सी डी, ये हमारे पास क्या आ गया, एक रोम्बस बन गया। ये कितना था, फाइव सेंटीमीटर, ये कितना था, फाइव सेंटीमीटर, और ये साइड भी कितनी थी, फाइव सेंटीमीटर। तो ये हमारा रोम्बस आसानी से बन गया। तो हमारे ये दोनों क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।